Hey guys, Assalamu alaikum. Welcome back to our brand new video. आज हम बनाएंगे eco printing with pressing process. तो ये प्रोसेस हम करेंगे आर्ट कार्ड पे लीव्स लगाएंगे और press करेंगे प्रेसिंग मशीन के साथ। तो ये जैसा कि आप देख रहे हैं कि मैंने आर्ट कार्ड पे काफ़ी ज़्यादा लीव्स लगाए हैं। डिफरेंट साइज़ के, डिफरेंट शेप के ग्रीन लीव्स होने चाहिए। तो वो हम लगाएंगे, आर्ट कार्ड पे रखेंगे दरमियान में, फिर फोल्ड करेंगे तो प्रेसिंग मशीन में डाल के इसको press करेंगे। तो यही हमने प्रोसेस यूज़ किया है। तो इस प्रेसिंग प्रोसेस के काफ़ी ज़्यादा डिज़ाइन मैंने क्रिएट कर लिए हैं। तो अब हम जैसा कि अब उतार रहे हैं, कुछ लीव्स का आर्ट कार्ड पे जो कलर क्रिएट हुआ है वो कुछ ग्रीन है और कुछ मड कलर है। तो कुछ मध्यम ज़रा नज़र आ रहे हैं क्योंकि ये इनका जो वाटर है ना, कुछ पे कम लगा है, कुछ पे ज़्यादा लगा है, तो इसी वजह से ये कुछ इस तरह के नज़र आ रहे हैं। ये दरअसल फ़ाइन आर्ट्स के जो स्टूडेंट होते हैं वो इनको ज़्यादा यूज़ करते हैं क्योंकि उनको असाइनमेंट मिलती है तो वो इनके कुछ मॉडल्स आर्ट कार्ड पे चेक करवाते हैं। तो ज़्यादातर हम इनको आर्ट कार्ड पे यूज़ कर सकते हैं, हार्ड चार्ट पे भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन वाइट होना चाहिए। तो ये कार्ड के तौर पे भी यूज़ हो सकता है, किसी को हम विश कर सकते हैं, इस पे लिख सकते हैं, कोई पोइट्री वगैरह कर सकते हैं, कुछ भी करके हम किसी को भी दे सकते हैं, फ्रेंड वगैरह को। तो क्योंकि ये ज़्यादा इजी तरीका भी है। तो हम इसके लिए जो आर्ट कार्ड है वो किसी भी शेप का भी ले सकते हैं, जैसा कि ट्रायंगल हो गया, सर्कल हो गया, तो और भी कोई अलग अलग शेप्स, छोटी बड़ी सब पे हम अगर छोटी हो तो एक लीव रख सकते हैं, अगर बड़ी हो तो ज़्यादा लीव्स भी रख सकते हैं। तो इसी वजह से यही प्रोसेस है। तो वेरी इजी मेथड है ये। तो मैंने काफ़ी ज़्यादा मॉडल्स बनाए हैं इसके, काफ़ी ज़्यादा लीव्स लगाए हैं, कुछ पे कम लगाए हैं, कुछ पे ज़्यादा लगाए हैं। तो मैंने सोचा ये सारे आपको दिखाए जाएं क्योंकि आपको जो भी अच्छा लगे वैसा आप बना सकें। तो ये देखें तकरीबन हमारे हो चुके हैं। ये देखें कितना प्यारा लग रहा है। इस चार्ट पे मैंने अलग अलग लीव्स ज़रा स्पेस छोड़ के रखे थे। तो ये देखें इस पे मैंने काफ़ी ज़्यादा रख दिए रख दिए थे एक साथ ही। तो ये इसके ऊपर नीचे ऊपर नीचे हैं, लेकिन इनकी जो शेप्स हैं वो वाज़ेह नज़र आ रही हैं डिज़ाइन में। तो ये देखें अब उतर नहीं रहा, काफ़ी मुश्किल से उतरा था।
ये वाले लीव्स तो काफ़ी आसानी से मिल जाते हैं। तो ये देखें मैंने सीधे रखे थे एक दूसरे के ऊपर सीधे सीधे। तो ये भी देखें ये कितना प्यारा कलर है। तो इसका टेक्सचर ग्रीन कलर में काफ़ी ज़्यादा अच्छा आया है। तो ये देखें मैंने सारे जो मॉडल हैं वो मैंने एक साथ रखे थे। तो अब ये देखें मैंने कुछ ये छोटे हैं, ये देखें ये कुछ पे कम जो टेक्सचर है वो कम आया है, कुछ पे ज़्यादा आया है। तो ये आप देख सकते हैं मैंने कुछ छोटे मॉडल बनाए हैं और कुछ बड़े। तो ये जो बड़े हैं इन पे काफ़ी ज़्यादा कुछ हाईलाइट हुए हैं टेक्सचर और कुछ नहीं। तो इनको अब हाईलाइट करने का मेथड जानेंगे इसी वीडियो में, तो आप जुड़े रहिएगा हमारे। ये जो हमारे पास एक आर्ट कार्ड है, इस पे भी टेक्सचर कम आ रहा था जैसा कि इस पे आ रहा है। तो इस कार्ड पे मैंने एक ऐसा प्रोसेस यूज़ किया है जो कि जानेंगे थोड़ी देर में इसी वीडियो में। ये देखें पहले हम दिखाते हैं कि मैंने ये मेथड यूज़ कैसे किया है, इन पे टेक्सचर कैसे आया है। तो ये हमारी प्रोसेसिंग मशीन है, इसमें एक जो प्लेट है वो नीचे रखेंगे, फिर हम आर्ट कार्ड को रखेंगे और फिर ऊपर हम एक प्लेट को और रख देंगे। तो ये देखें हम इस मशीन के साथ ये टेक्सचर करेंगे। तो अब हमने एक दो बार ये प्रोसेस करना है ताकि अच्छी तरह से ये जो लीव है इसका टेक्सचर आर्ट कार्ड पे अच्छी तरह से आ जाए। तो ये प्रोसेस हमने ज़रा two time, three time, four time repeat करना है। तो अब हम इनको निकालेंगे, ये प्लेट्स को रख देंगे साइड पे और अब हम ये आर्ट कार्ड को लेंगे, देखेंगे कि कैसा टेक्सचर आया है। तो ये देखें जो लीव है इसको अब उतारेंगे तो ये देख रहे हैं कि इस पे जो टेक्सचर है वो ज़रा कम आया। तो पहले मैं आपको ये बताती चलूँ कि ये जो हमने प्रेसिंग मशीन से ये प्रेसिंग वाला प्रोसेस किया है, ये हम सिर्फ इस मशीन से ही नहीं कर सकते, बल्कि हम जुगाड़ गाड़ भी लगा सकते हैं, जैसा कि ये बेलन है। अब हम इसको पहले साइड पे रख लें। तो ये आप देख रहे हैं कि मेरे पास काफ़ी ज़्यादा लीव्स पड़े हुए हैं, तो ये काफ़ी ज़्यादा ये सुराख हैं इस लीफ पे। तो ये लीफ वैसे अच्छा लग रहा है, शायद सुंडी वगैरह ने खाया हो, लेकिन मुझे बहुत अच्छा लगा। वैसे भी मेरे पास काफ़ी ज़्यादा लीव्स रखे हुए होते हैं, क्योंकि मेरे पास काफ़ी ज़्यादा ऑर्डर आते हैं कि मैं उनको eco printing करके देती हूँ। तो काफ़ी ज़्यादा मैंने ऑर्डर किए हैं। तो अगर आपको भी चाहिए, अगर आप इंटरेस्टेड हो तो आप कांटेक्ट कर सकते हो। तो ये देखें मैंने ये लीफ लिया था, तो ये देखें ये काफ़ी ज़्यादा लीव्स रखे हैं। इन पे मैंने एक प्रोसेस किया है जिसकी वजह से ये हाईलाइट इनका टेक्सचर।
इनका कलर ब्लैक हुआ है और ये देखें, ये लीव्स जो टोटली ब्लैक हो चुका है। तो मैंने सोचा क्यों ना आपको ये प्रोसेस दिखाया जाए। तो इसके लिए हम लेंगे रस्ट लिक्विड, रस्ट पाउडर भी शायद मिलता है, तो ये शायद I think so जंग वगैरह के लिए यूज़ होता है। तो हमने काट लिया, इस पे हम ब्रश के साथ मैजिक करेंगे। तो ये देखें हमारा मैजिक हो रहा है। जो अभी हमने हमने लीव का जो टेक्सचर हमने बनाया था, तो ये देखें वो टेक्सचर अब ब्लैक हो चुका है, हाईलाइट हुआ है ना बिल्कुल। तो ये देखें अब दूसरी साइड पे भी ऐसा ही प्रोसेस यूज़ करेंगे। तो ये देखें हमारा मैजिक स्टार्ट हो चुका है। तो ये देखें गाइस कि हमारा मैजिक बिल्कुल सक्सेसफुल रहा है। तो ये देखें अब हम इन इसको ड्राई करेंगे। तो ड्राई होने के बाद मिलते हैं। जो पिक है ये कुछ घंटों बाद की है। तो अब हम ये बेलन से press करेंगे और इस पे मैजिक करेंगे। तो ये हमारा मैजिक स्टार्ट हो चुका है। तो ये देखें साथ साथ ये हाईलाइट हो रहा है। तो ये मैजिक दरअसल साइंस का मैजिक है। तो अब हम हमारे तमाम टेक्सचर पे रस्ट लिक्विड करेंगे। तो ये देखें ये पहला हमारा टेक्सचर काफ़ी अच्छा लग रहा है और कुछ देर के बाद और भी अच्छा आएगा। तो जैसा कि हम अगर उन्नीसवीं सदी के जो पेपर हैं वो अगर देखें तो वो कैसे येलो से ब्राउन हुए पड़े होते हैं ना, तो इसी तरह ये भी येलो नहीं बल्कि डार्क ब्राउन, लाइट ब्राउन कुछ इस तरह से हो जाएंगे। तो अब हम एक ग्रीन जो कलर है, ग्रीन वाला टेक्सचर जो आया है वो देखेंगे। तो ये देखें ये टेक्सचर वैसे अच्छा आया है, लेकिन अब अगर हम इस पर रस्ट लिक्विड लगाएंगे तो और भी अच्छा हाईलाइट होगा। तो ये देखें पहले सिर्फ टहनियाँ थी और अब जैसा कि आप देख रहे हैं कि लीव का all to all design complete इस पे हाईलाइट हो रहा है। उनकी जो भी सारी लीव्स की लाइन थी वो सारी देखें हाईलाइट हो रही हैं। इधर नहीं हो रहा तो अब देखें ये अगर थोड़ा ग्रीन हो तो ये ज़्यादा डार्क आता है, अगर ज़रा मस्टर्ड कलर आए टेक्सचर का तो ये ज़रा कम हाईलाइट होता है। तो अब ये देखें लीव्स आहिस्ता आहिस्ता अच्छा टेक्सचर पकड़ गया है। तो अब ये देखें ये लीव्स भी ऐसे ही हैं, ये वाले देखें, ये वाले, ये देखें सेम लग रहे हैं। तो ये भी ब्लैक है और ये भी, क्योंकि इनका कलर जो टेक्सचर पे था वो ग्रीन था, तो अब ये भी ग्रीन है, शायद अच्छी तरह से इनकी लाइंस भी नज़र आए। तो ये देखें काफ़ी ज़्यादा डार्क आया है कलर इनका, जैसा कि ये क्योंकि ग्रीन कलर का टेक्सचर था तो इसीलिए ये अब ब्लैक कलर आएगा इनका।
तो ये देखें जैसा कि हम सारे तकरीबन हमारे हो चुके हैं, ये एक लीव रहता था तो ये लीव पे भी हमने ये कर दिया है लिक्विड। तो अब हमें अच्छी तरह से सारी इनकी जो लाइंस हैं वो वाज़ेह नज़र आएंगी हाईलाइट होके। तो अब हम इसका सेकंड मेथड यूज़ करेंगे। पहले हम रस्ट वाला लिक्विड लगाएंगे अच्छी तरह से। ये रस्ट लिक्विड लगा दिया एक साइड पे, फिर दूसरी साइड पे, दोनों साइड पे अच्छी तरह लगा देना है और फिर आर्ट कार्ड पे रखेंगे। तो आर्ट कार्ड के मिडल पार्टीशन करेंगे, उस पर रखेंगे और फिर ये देखें दो प्लेट्स के अंदर हमने ये आर्ट कार्ड रखा, उसको press कर दिया। तो अब इसका जो रस्ट कलर में टेक्सचर आएगा वो अब देखते हैं कि वो रस्ट कलर में कैसा आता है। पहले हम प्लेट्स को अच्छी तरह से इसको क्लीन कर लेंगे और फिर इसको निकालेंगे। ये देखें रस्ट, हमने सिंपल इस पर रस्ट लगा दिया था, दोबारा हमने अब रस्ट लिक्विड नहीं लगाना। फिर दूसरा लीफ लेंगे, उस पर रस्ट लिक्विड लगाएंगे, इसको अच्छी तरह से रखेंगे और फिर अब हम इसको press करेंगे बेलन के साथ। अगर किसी के पास प्रेसिंग मशीन नहीं है तो ये बेलन के साथ अच्छी तरह से ये हो जाता है। तो जो बिगनर हैं वो इसे यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखें अच्छी तरह से लेफ़्ट टू राइट, ऊपर नीचे हर तरफ हमने बेलन करना है। और ये देखें कि हमारा जो रस्ट वाला लीफ था वो वाज़ेह नज़र आ रहा है। तो ये कुछ घंटों बाद की पिक्चर है। तो जो स्टूडेंट बिगनर हैं तो वो ज़्यादातर इसे बेलन के साथ यूज़ कर सकते हैं। तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि प्रेसिंग मशीन हो या बेलन के साथ हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो ये देखें ये रस्ट वाला है। अगर लीफ पे रस्ट लिक्विड लगाएं तो वो इतना ज़्यादा अच्छा नहीं आता जैसा कि ये देखें ये कितने अच्छे नज़र आ रहे हैं, because इस पर हमने रस्ट कलर press करने के बाद यूज़ किया है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और कमेंट भी कीजिएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी है। अल्लाह हाफिज़।